So guys good morning and अस्सलाम वालेकुम सर फ्रेंड्स को welcome करता हूं आपके इस अपने YouTube channel make money Guru पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले गाइस Pin bar के बारे में, यानी मैं जो प्राइस एक्शन का कोर्स स्टार्ट किया हमने उसी के नेक्स्ट पार्ट का आज के वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं। दोबारा रिपीट करवा दूँ, बहुत छोटा सा ही कोर्स रहने वाला है, तो एक एक वीडियो मिस ना करो। कल के दिन में काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया, मेल किया, व्हाट्सअप किया, मैसेंजर किया, काफ़ी लोग सीख रहे, समझ रहे हैं। कुछ पॉइंट्स जहाँ पर लोगों ने कुछ छोटी मोटी गलती की है तो मैं इस वीडियो में उसको कवर अप करने की कोशिश करूँगा। प्लस जो हम कैंडलस्टिक को देखने वाले हैं, मैं जैसा आपको बता चुका हूँ, प्राइस एक्शन ट्रेडर कुछ लिमिटेड चीज़ों को देखते हैं और उसके ऊपर ट्रेड इनिशिएट अपना लगाते हैं। तो आज का जो वीडियो है उसमें हम Pin bar देखेंगे, एग्जैक्टली Pin bar होता क्या है, किस तरह वो बनता है और प्राइस एक्शन में Pin bar का क्या इंपॉर्टेंट है और हमको Pin bar कब, कैसे और कहाँ पर यूज़ करना है, क्योंकि मेन चीज़ वही होता है कौन से चीज़ को कब यूज़ करना है, कहाँ पर यूज़ करना है, that's the important thing. तो मैं आपको एक चीज़ बता, जो फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहा है और अगर उन्होंने कल का वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट के अंदर price action forex price action का बोलकर एक प्लेलिस्ट बना, वो पहला वीडियो देखो। और अगर आपने forex का कुछ नहीं देखा है वीडियो तो ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना हुआ है 6 या 7 वीडियो का, वहाँ पर आपको पूरा बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा forex के रिलेटेड, प्लस technical analysis के रिलेटेड और भी वीडियोस वहाँ पर अवेलेबल है। लेकिन रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप सभी से कि वीडियो को आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैंने कल एक चीज़ नोटिस किया हो कि जब भी मैं कोई एजुकेशन रिलेटेड वीडियो शेयर करता हूँ लोग उसको देखते नहीं है। कल के वीडियो में सिर्फ 800 लोगों ने देखा है, मुझे व्यूज़ की परवाह नहीं है। लेकिन जो लोग इस तरह इसको देखिए, सिंपल सी चीज़, अगर आप पैसा गेन करना चाह रहे हो तो आपको नॉलेज कलेक्ट करना होगा और स्किल्स अपना रेडी करना होगा। अब आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ मिले फ्री पे, अगर आप इस तरह का रिस्पॉन्स दिखाओगे तो नुकसान आपका, मेरा कुछ नहीं होने वाला है। तो इसलिए जो सीख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कमेंट कीजिए आपको क्या फायदा हो रहा है और इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए। प्लस कमेंट बॉक्स में आपका सेशन देखना चाहता हूँ, शायद पॉसिबल है कि मैं दोपहर तक एक और एक नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ, तो सजेशन बॉक्स में कमेंट कीजिए क्या आप क्या नेक्स्ट वीडियो में देखना चाहते हो। और अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी दिक्कत आ रहा है या कल के वीडियो के रिलेटेड कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिए, इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको लेने की पूरी पूरी कोशिश करने वाला हूँ। तो फिलहाल हम डायरेक्टली मूव करते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर।
Guys welcome back once again. और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन यहाँ पर अवेलेबल है, वीडियो के नीचे भी आपको लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर लो, साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके सेव कर लो ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल सके। जो फर्स्ट टाइम अपने चैनल पर विजिट कर रहे हो तो यहाँ पर कल का ये वीडियो देख लो, प्राइस एक्शन का बेसिक वीडियो है। और अगर आप forex में और भी बेसिक नॉलेज जानना चाहते हो तो what is forex trading, इसके अंदर टोटल 6 पार्ट, जिसके अंदर लीवरेज, लॉट साइज क्या होता है, कैसा वर्क चलता है forex के अंदर, सब कुछ एक्सप्लेन किया हो। तो अगर forex में कैरियर बनाना चाह रहे हो तो इस चीज़ को ज़रूर देखो। प्लस यहाँ पर आपको अदर टेक्निकल इंडिकेटर पार्ट्स भी मिलेंगे, सब कुछ अपने चैनल पर कोर्स अवेलेबल है। और अभी आज का जो वीडियो हम कंप्लीट करने वाले हैं वो प्राइस एक्शन के रिलेटेड है। दोबारा रिपीट कर दो, अगर कल का वीडियो नहीं देखा तो पहले कल का वीडियो जाकर देखो, तभी आपको आज का वीडियो समझ में आने वाला है। जनरली Pin bar एक ऐसा कैंडलस्टिक पैटर्न है जो कि प्राइस एक्शन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया जाता है, तो उसकी मैं उसी के रिलेटेड कोई डेफिनेशन के साथ साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा किस तरह और कैसे आपको यूज़ करना है। Without a doubt pin bar are the most popular candlestick out there. Pin bar एक बहुत फेमस कैंडलस्टिक पैटर्न है, मैं जितने ट्रेडर को जानता हूँ जो forex में price action trader कुछ 5 साल से कर रहे हैं, कुछ 3 साल से कर रहे हैं, वो Pin bar को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं। वो बोलते हैं Pin bar एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमको सिग्नल प्रोवाइड करता है। A pin bar is a candlestick with a long wick, also sometimes called a shadow, and a small body into the opposite direction. Pin bar कैसा एग्जैक्टली दिखता है उसका आपको थोड़ा सा यहाँ पर वर्बली समझाने की कोशिश किया, आपको इमेज के अंदर भी बताऊंगा, जिसका बड़ी सा विक यानी जो शैडो होता है और एक बड़ा सा शैडो तो छोटी सी बॉडी होती है। लाइक जिसने कैंडलस्टिक पैटर्न देखा है तो उनको पता चल गया होगा कि मैं कुछ इन्वर्टेड हैमर की या हैमर की तरह बात करवा रहा हूँ। A pin bar represent a sharp reversal and rejection of price. Pin bar हमको क्या देता है? शार्प देखिए एक क्या होता है, एक चीज़ आप समझ लो, Pin bar जहां पर भी बनेगा मार्केट चले, Pin bar अगर अब मार्केट बुल रन के बाद बनेगा तो वहां से रिवर्सल होगा या उस प्राइस को रिजेक्ट करेगा, मतलब मार्केट डाउन जाएगा। forex में हम दोनों तरफ पैसा बना सकते हैं, बाय पर भी सेल पर भी। तो हमको उससे मतलब नहीं है मार्केट कहाँ जाएगा, हमको इससे मतलब है कि मार्केट कहाँ तक जाएगा। अगर डाउन जाएगा तो कहाँ तक जाएगा और डाउन जाना है तो कहाँ से स्टार्ट होगा, ये चीज़ हमको देखना होगा। तो वही चीज़ बता रहा है, शार्प रिवर्सल और रिजेक्शन प्राइस हमको इन्फॉर्मेशन देता है। A pin bar generally have a small real bodies comprising to their long tail. उसकी बॉडी काफ़ी छोटी रहेंगी, उसके टेल यानी उसका जो शेडो रहेगा, उसको जो वीक रहेगा जिसको बोलते हैं, उससे वो वीक काफ़ी बड़ा रहेगा। When you see a pin bar, it usually means that the market has a high chance of turning around. Generally जब भी Pin bar बनता है तो मार्केट अगर बुलिश है तो बेयरिश होगा, बेयरिश है तो बुलिश होगा, यानी अपना चेंज इन डायरेक्शन करेगा, मार्केट का ट्रेंड टोटली चेंज कर देगा। अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ये है आपका Pin bar. बहुत से लोग बोल रहे हैं सर ये इन्वर्टेड हैमर है, बिल्कुल। बहुत से लोग उसको forex की लैंग्वेज में Pin bar बोलते हैं, बहुत से लोग उसको अपना अपना नाम दिया हुआ है, मैं आपको बता चुका हूँ। आपको सिर्फ उसका इंटरप्रिटेशन याद रखना है कि वो वर्क कैसे करता है। यहाँ पर दो कलर की कैंडलस्टिक पैटर्न है, जनरली इसके कलर में कोई फर्क नहीं है। सिंपल से आपको इतना याद रखें, जब भी बॉडी ऊपर से रहेगा, कैंडल उसका जो शैडो है जिसको लो बोलते हैं, वीक बोलते हैं, टेल बोलते हैं, वो अगर नीचे से रहेगा तो वो बुलिश Pin bar रहेगा। इसका अपोजिट अगर मार्केट मान के चलते कि इसका जो शैडो है वो ऊपर साइड से है और बॉडी नीचे साइड से है तो ये बेयरिश Pin bar रहेगा। आपको यहाँ पर सब कुछ दिया है, हाई दिया है, नोज दिया है, क्लोज दिया है, ओपन क्लोज। आप तो जिसको कैंडलस्टिक पता नहीं है तो इसको गौर से देख लो, लिमिटेड कैंडलस्टिक पैटर्न हम इसमें यूज़ करते हैं तो ये जानना काफ़ी ज़्यादा आपको ज़रूरी है। तो इस चीज़ का आप अलग से चार्ट भी बना कर ताकि आपको एक्जैक्टली समझ में आए कि Pin bar दिखता कैसा है। मैं आपको कुछ चार्ट के स्नैपशॉट यहाँ पर बता रहा हूँ, ये आप देख सकते हो। इसको बोलते हैं क्लासिकल स्ट्रॉन्ग Pin bar. ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग Pin bar है। Pin bar बनने के बाद अगर आप देखोगे तो मार्केट काफ़ी डंप हुआ था, उसके बाद फिर से मार्केट, और अगर आप इसको लॉन्ग विजन में देखोगे तो मार्केट उसका बहुत ज़्यादा डंप हुआ था। यहाँ पर ये कैंडलस्टिक है, मैं आपको लाइव अभी टर्मिनल पर लेके जाकर भी बताऊंगा। ये जो पहला कैंडलस्टिक है ये बेयरिश Pin bar है और ये हमारा बुलिश Pin bar. आप देख सकते हो मार्केट डाउन हुआ, then इतना पूरा मार्केट एक सिंपल सी चीज़ है। आप अगर इस कैंडलस्टिक को देख रहे हो जब भी शेडो कब बनता है, मतलब अपोजिट डायरेक्शन इसका शो करता है। मतलब मार्केट यहाँ से बुल रन लिया, यहाँ से मार्केट हाई गया था, then market ने उसको रिजेक्ट किया, यानी हाई लेवल को रिजेक्ट करते हुए मार्केट जो क्लोज हुआ यहाँ पर हुआ है। It means कि अभी बायर में उतना दम नहीं है, अभी यहाँ पर सेलर्स एक्टिव हो चुके हैं। सेलर्स एक्टिव हुए, it means कि मार्केट यहाँ पर नीचे डाउन जाएगा। इस पर स्टॉप लॉस कैसा लगाना है और कैसे यूज़ करना है मैं आपको अभी लाइव जब टर्मिनल पर लेके जाऊँगा तब बताऊँगा। अभी इतना ही समझ लीजिए, Pin bar को गौर से देख लो किस तरह वो दिखता है। अगर नीचे से इस तरह का बना तो रिवर्सल साइन होगा, यानी बियरिश मार्केट जाएगा। और इस टाइप का बना जिसको ड्रैगन फ्लाई डोजी भी बहुत से लोग बोलते हैं इसको, अगर इस टाइप का बन रहा है तो यहाँ से मार्केट हाई जाएगा। अब कितना डिस्टेंस पे हाई जाएगा, कैसा हाई जाएगा, वो मैं आपको आने वाले टाइम में बताऊंगा। सम टिप्स और Pin bar देना चाहूँगा। Pin bar के कुछ टिप्स है। The longer the shadow तो stronger the usually the signal. जितना लंबा उसका वीक रहेगा, यानी जो शेडो जिसको जो लंबी डंडा था, अगर वो जितना स्ट्रांग जितना बड़ा रहेगा तो उतना ही स्ट्रांग सिग्नल हमको मिलने वाला है। The best pin bar have only one wick. Simple सा चीज़ है, अगर अभी आपने देखा तो Pin bar को ऊपर से एक लंबा था शेडो था और नीचे से एक छोटा सा, यानी बॉडी के नीचे एक छोटा बन रहा था। लेकिन यहाँ पर क्या बात है, the best pin bar have only one wick to the upside and then close at the complete opposite not leaving a second wick. यानी जो पहला Pin bar का जो शेडो है वो काफ़ी बड़ा रहेगा, लेकिन जो सेकंड बॉडी के बाद का जो वीक है, जो शेडो है, वो नहीं बनेगा। तो यहाँ पर वो बता रहे हैं काफ़ी बेस्ट Pin bar उसको माना जाता है। A good pin bar is usually a larger than the past price action and candlestick. अच्छा Pin bar उसी को माना जाता है जिसके यानी इसके पहले का जो कैंडल स्टिक है उससे बड़ा बनेगा, उससे और अच्छा स्ट्रॉन्ग बनेगा। सिंपल सा हाइट का यहाँ पर डेफिनेशन दिया जा रहा है, यानी पिछले कैंडल स्टिक के हाइट के मुकाबले इसका Pin bar जो बनेगा काफ़ी बड़ा यहाँ पर बनने वाला है। When a pin bar occur at support and resistance levels, the signal is often stronger. मैं बोलता हूँ more than stronger. मैंने आपको जो कल की वीडियो में बताया था कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपको किस तरह ड्रॉ करना है, इसीलिए हमको ड्रॉ करना था क्योंकि हमको कुछ पर्टिकुलर तीन कैंडल स्टिक्स पैटर्न है, तीन कैंडल स्टिक्स है जिस पर हमको ट्रेड इनिशिएट हमारा करना होता है। अब आपको यूज कैसा करना है Pin bar को मैं आपको लाइव जाकर बताऊंगा, पर उसके पहले if you want more stronger signal with pin bar you need to use it on support and resistant levels. मैं तो अगर प्राइस एक्शन में ट्रेड करना चाह रहा हूँ या मैं जो प्रैक्टिस कर रहा हूँ, मैं जो ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, तो मैं इतना ही बोलूँगा जब भी आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस के ऊपर Pin bar मिले तो ही आपको ट्रेड लगाना है, वरना नहीं लगाना है। कल के वीडियो में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल किस तरह ड्रॉ करना है, तो जिसने वीडियो नहीं देखा कल का जाकर वीडियो देख लो, तभी आपको पूरा समझ में आने वाला। अभी हम डायरेक्टली टर्मिनल पर जाते हैं और देखते हैं एग्जैक्टली Pin bar होता क्या है, किस तरह यहाँ पर बनता है। यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ पहले की चीज़ को। अगर आप यहाँ पर गौर कर रहे हो, ठीक है, यहाँ पर अगर आप गौर कर रहे हो तो ये हमारा है pin bar, classical pin bar, और यहाँ पर हमने एक रेजिस्टेंट लेवल यहाँ पर बनाया हुआ है। क्यों रेजिस्टेंट लेवल बनाया है? क्योंकि ये रेजिस्टेंट लेवल है। रेजिस्टेंट हमने क्या देखकर बनाया, जहाँ पर मार्केट में चेंज इन डायरेक्शन मिला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक बड़ा, यानी मार्केट यहाँ से अप गया, इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट नहीं किया, डाउन आया, तो यहाँ पर चेंज इन डायरेक्शन, यहाँ से तो हमने ये रेजिस्टेंस लेवल बनाया, दोबारा मार्केट यहाँ गया और इसी रेजिस्टेंट लेवल को मार्केट ने टेस्ट लिया और यहाँ पर Pin bar बना। तो हमारा जो बाय सिग्नल रहेंगे, I mean जो हम सिग्नल इनिशिएट करेंगे सेल का, वो यहाँ पर करेंगे। बियरिश Pin bar बना, मार्केट ने रेजिस्टेंट लेवल को टेस्ट करके नहीं एग्जैक्टली मार्केट के ऊपर ही मार्केट यानी सपोर्ट एंड जो रेजिस्टेंट लेवल अगर उसके ऊपर Pin bar बना तो ये एक स्ट्रॉन्ग सेल सिग्नल रहेगा। 1 डे का चार्ट यूज़ करना है, 1 घंटा, आधा घंटा, 15 मिनट, 1 मिनट के अंदर Pin bar मिलेगा तो उसका रिएक्शन भी 1 मिनट जैसा ही रहने वाला है। जितना स्ट्रॉन्गर आप देखोगे उतना स्ट्रॉन्गर आपको कंफर्मेशन मिलने वाला है। अब सवाल आता है कि चलो हमने इस पर ट्रेड लगा दिया, ये Pin bar एक दिन का बन गया, हमको दूसरे दिन पता चल गया ये Pin bar, उसके बाद मार्केट यहाँ पर बन गया और मार्केट हम जो एंट्री लेंगे मार्केट की वो यहाँ से लेंगे, यानी हम सेल बिट लगाएंगे यहाँ पर और हमारा जो स्टॉप लॉस हम इनिशिएट करेंगे तो जितना लास्ट Pin bar का हाइट था, जहाँ तक Pin bar का जो शेडो बना है उस तक, यानी उस लेवल तक हमारा हम स्टॉप लॉस रखेंगे। तो ऊपर का जो लेवल रहेगा वो स्टॉप लॉस रहेगा। forex में स्टॉप लॉस यूज़ करना कंपलसरी है क्योंकि यहाँ पर अकाउंट फ्लश होता है, जितना कम आप लॉस करेंगे और जितना प्रॉफिट को इंक्रीज करेंगे आपके लिए उतना फायदा होता है। इतना याद रखिए, रेजिस्टेंट लेवल सपोर्ट लेवल के ऊपर Pin bar मिला तो ही आपको यूज़ करना है, मैं आगे आपको बताऊंगा। अब आप यहाँ पर देखो, आपने अगर इस Pin bar को देख लिया, वन डे के चार्ट के अंदर ये बन गया, सेकंड डे आपको पता चल चुका है कि ये Pin bar बन चुका है। आप सेल का यहाँ पर लगाओगे, स्टॉप लॉस यहाँ पर रखोगे। जब भी कोई भी रेजिस्टेंट लेवल को मार्केट टेस्ट लेता है और उसके अगर रिजेक्शन हमको सिग्नल्स मिलते हैं, यानी Pin bar बना, it means कि प्राइस इसको रिजेक्ट कर रहा है, तो इतना याद रखिए जो सेकेंड सपोर्ट लेवल रहेगा मार्केट वहाँ तक हर हाल में आता है। अब आप ये बोलेंगे सर यहाँ पर भी एक सपोर्ट लेवल से मैं आपको बता चुका हूँ, हमको जनरली मेजर सपोर्ट लेवल्स पर नजर रखना है। अगर हम स्मॉलर सपोर्ट लेवल पर नजर रखेंगे तो हमको इतना बड़ा प्रॉफिट नहीं होगा। हमको मेजर मूव नोटिस करना है जहाँ पर हमको 300-400 पिप्स एटलीस्ट एक ट्रेड में मिल सके। पहले ट्रेड को 6 दिन लग जाए, बट हमको सिंगल ट्रेड से 300 से 400 पिप्स या 200 से 300 पिप्स मिल सके, तो हमको उसके लिए जो हमारा चेंज इन डायरेक्शन है, जहाँ से स्ट्रॉन्ग चेंजेस हुआ है मार्केट में, ये भी एक मान सकते हो, बट ये स्ट्रॉन्ग वाला नहीं है, बट इसको भी एज अ सपोर्ट ले सकते हो, क्योंकि मैंने आपको बता चुका हूँ 5 सपोर्ट रेजिस्टेंट लेवल आपको मिनिमम होना चाहिए। आपको रेजिस्टेंट लेवल सपोर्ट लेवल तभी बनाना है जहाँ पर आपको चेंज इन डायरेक्शन यानी मार्केट का ट्रेंड टोटली चेंज होना चाहिए, वहां पर आपको ये ड्रॉ करना है। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे, अगर आप यहाँ पर गौर कर रहे हो तो यहाँ पर एक बुलिश Pin bar बना है, बट उसके बाद मार्केट इतना हाई क्यों नहीं गया, क्योंकि यहाँ पर कोई भी सपोर्ट और रेजिस्टेंट लेवल नहीं है। इसलिए मैं आपको बोला हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंट लेवल के ऊपर ही Pin bar मिला तो ये आपको यूज करना है। आप अगर यहाँ पर देख रहे हो, कलर डजेंट मैटर, मेन होता है, मैं आपको बता चुका हूँ, इस टाइप का अगर नीचे से ऊपर बन रहा है, शेडो ऊपर बॉडी नीचे, तो ये बेयरिश है। और अगर उसके अपोजिट बन रहा है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर शेडो नीचे है, बॉडी ऊपर बना है, तो ये एक हमारा बुलिश है और ये हमारे सपोर्ट लेवल पर बना है। उसके बाद मार्केट है, यहाँ से आप देख सकते हो बाय गया है। पहला सपोर्ट लेवल, अगर हम यहाँ पर बाय सिग्नल लगा रहे हैं तो स्टॉप लॉस हमारा यहाँ रहेगा इस शेडो के नीचे, और टेक प्रॉफिट पहला हमारा रेजिस्टेंट लेवल ये रहेगा। अगर ये ब्रेकआउट होता है तो हम होल्ड करेंगे, ब्रेकआउट नहीं लेता है तो हम इस चीज़ को सेल कर देंगे। बट आप देख सकते हो मार्केट ने अच्छा खासा हाई गया है। अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा भी नोटिस कर रहे हो तो आपको स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन के बाद एक अच्छा खासा 200 पिप्स का यहाँ पर प्रॉफिट बन रहा है। अगर आप इस चीज़ को भी नज़र रखोगे तो अगर आप जहाँ से सेल किए उसके बाद से अगर आप लास्ट का देखोगे तो इसमें भी आपको 200 पिप्स तक का प्रॉफिट मिल रहा है। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल पर आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। बहुत से लोगों को नहीं समझ में आ रहा है सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल कैसे ड्रॉ करना है। मैं अभी सपोर्ट और रेजिस्टेंस के ऊपर आऊँगा, लेकिन कल का होमवर्क आपका ये है कि आपको Pin bar को इस तरह हाईलाइट करना है। जहां पर Pin bar सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल पर बन रहा है वहीं पर ये हाईलाइट करके मुझे शेयर करना है कि क्या मार्केट का मूवमेंट आपको दिखा रहा है और क्या आपको समझ में आ रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी एक Pin bar बना है, उसके बाद अगर आप देखोगे तो मार्केट हाई गया, लेकिन रेजिस्टेंट लेवल से कुछ जिसको उसने ब्रेकआउट नहीं किया, तो हम रेजिस्टेंट लेवल के हिसाब से टारगेट बनाएंगे। जैसे जैसे हमको रेजिस्टेंट लेवल्स मिलते रहेंगे वहाँ पर हमारा टारगेट रहेगा। जितना दूर, जितने नज़दीक नज़दीक रेजिस्टेंट लेवल बन रहेंगे तो उस टारगेट पर क्लोज करने की कोशिश करेंगे। आप यहाँ पर अगर देखोगे ये एक फैबुलस और एक स्ट्रॉन्ग, वेरी स्ट्रॉन्ग वाला Pin bar है। यहाँ पर अगर मार्केट डाउन आ रहा था, रिजेक्शन इतना लंबा किया, उसके बाद मार्केट लंबा तरीके से हाई गया। तो इस तरीके आपको होमवर्क किया है कल का कि आपको इस तरीके के Pin bar फाइंड करना है। एग्जैक्टली Pin bar का याद रखिए शेडो काफ़ी बड़ा रहेगा, यानी जो ये जो शेडो है, वीक है, जो आप बोलना चाह रहे हो उसको, वो काफ़ी बड़ा रहेगा, बॉडी छोटी रहेंगी। अब आप बोलेंगे इसकी बॉडी बड़ी है तो उसका मुकाबले शेडो भी देखो कितना बड़ा बना है। ये Pin bar नहीं है, ये Pin bar नहीं है, Pin bar ये है जिसका शेडो लिमिटेड रहेगा और बॉडी उसकी, I mean shadow काफ़ी बड़ा रहेगा और बॉडी काफ़ी छोटी रहेंगी। अब यहाँ पर आप नज़र लगा लो, ये जो है हमको रिवर्सल साइन दे रहा है, बट यहाँ पर हमको कोई रेजिस्टेंट लेवल, हमारा सपोर्ट लेवल नहीं बना है, तो हम यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं लगा सकते। रूल को फॉलो करेंगे तो आपको ट्रेड में सक्सेस मिलेगा। आप बोलेंगे सर ऐसा है वैसा है, तो ऐसा नहीं चलने वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे सेम वही चीज़ Pin bar हमको मिला है, यहाँ पर भी शेडो काफ़ी बड़ा है, बॉडी छोटी बना है, उसके बाद मार्केट अपर रेजिस्टेंट लेवल को टेस्ट लेकर मार्केट डाउन आया है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंट लेवल हम बनाते ही इसलिए क्योंकि हमको टारगेट का पता चले। मान के चले इस रेजिस्टेंट लेवल पर हम ट्रेड ले रहे, Pin bar बने, ट्रेड यहाँ से लेंगे, स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाएंगे। मार्केट का हम जो टेक प्रॉफिट लेंगे तो टेक प्रॉफिट हम रेजिस्टेंट लेवल पर रखेंगे। पहला जो रेजिस्टेंट लेवल है वो यहाँ पर है, सेकेंड जो रेजिस्टेंट लेवल हमारा वो यहाँ पर है, तो ये हमारा टेक प्रॉफिट रहेगा और यहाँ पर हम मार्केट को क्लोज कर देंगे। सेम अपोजिट, मार्केट अगर बियरिश से बुलिश हो रहा है तो पहला टारगेट हमारा ये रेजिस्टेंट लेवल रहेगा। अगर इसको ब्रेकआउट करता है, हमको कोई रिवर्सल नहीं निकाले तो हम होल्ड रखेंगे, ब्रेकआउट मिल गया तो हम सेल करेंगे सेकंड पर, सेकंड भी ब्रेकआउट हुआ तो हम सेल करेंगे थर्ड पर, और थर्ड भी ऑलमोस्ट ब्रेकआउट हो चुका है तो अभी हम माइनर से जो रेजिस्टेंट लेवल है उसको हम यहाँ पर बनाएंगे और हमारा नेक्स्ट जो टारगेट रहेगा इसका वो सेलिंग का यहाँ पर रहेगा। ये भी अगर ब्रेकआउट होता है तो नेक्स्ट टारगेट हम सेल के लिए यहाँ रखने वाले हैं। तो जैसे जैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल ब्रेकआउट होता है तो वो हिसाब से हम टारगेट रखते हैं। अब यहाँ पर सवाल आता है कि बहुत से लोगों को नहीं समझ में आ रहा है, थोड़े से बहुत से लोगों ने जो सेंड किए मुझे इमेजेस एग्जैक्टली है, सेम है, कोई डिफरेंट नहीं है, लेकिन कुछ लोग तो समझ में नहीं आ रहा है। मैं बता चुका हूँ ये forex के रिलेटेड है, कुछ लोग उसको यूज़ कर रहे हैं क्रिप्टो करेंसी के अंदर। मैंने क्रिप्टो करेंसी में यूज़ नहीं किया हो, forex के अंदर यूज़ करो तो मैं इतना ही बोलूँगा, forex में ही यूज़ करो तो ही आपको प्रॉपर डिसीजन उसमें मिल पाएगा, वरना मुझे नहीं बोलना बाद में कि सर ये वर्क नहीं कर रहा है, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ ये forex के रिलेटेड है। आप कहीं पर भी कोई भी चीज़ अपने मन से यूज़ करोगे तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। सिंपल से आपको मैं रिपीट करवा दूँ, यहाँ पर आप जब भी ब्लैंक चार्ट बना लोगे, ब्लैंक चार्ट बनाने के बाद सबसे पहले चीज़ एक ये भी चीज़ है, बहुत से लोग बोल रहे हैं कि सर हम ट्रेडिंग व्यू पर यूज़ करना है, नहीं करना है। ट्रेडिंग व्यू के ऊपर इतना परफेक्ट कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं बनता, जो पैटर्न एग्जैक्टली बनना चाहिए वो नहीं बनता है। तो आपको forex के लिए सिर्फ और सिर्फ टर्मिनल ही यूज़ करना है, टर्मिनल ही यूज़ करना है और बस टर्मिनल ही यूज़ करना है। भाई जो चीज़ पर परफेक्ट हो उसी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, आपके फायदे के लिए तो टर्मिनल पे यूज़ करो, थोड़ा हार्ड होगा समझने के लिए। टर्मिनल के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, डेमो अकाउंट कैसा बनना है कैसे कैसे सब कुछ बना चुका हूँ, एक बार जाकर वीडियो देख लो, समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर मुझे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ करना है, रिपीट करो मेरा लास्ट वाला वीडियो। मैं मार्केट का चेंज इन डायरेक्शन दूंगा सबसे पहले। अगर आप इस लेवल को देख रहे हो तो यहाँ से मार्केट ने चेंज इन डायरेक्शन किया, इतना लंबा चेंज इन डायरेक्शन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक अपना रेजिस्टेंस लेवल बना दूंगा। सेकंड, मुझे चेंज इन डायरेक्शन कहाँ पर मिला है, यहाँ पर मुझे एक चेंज इन डायरेक्शन मिला जो कि एज अ सपोर्ट की तरह हमारे लिए वर्क करेगा, तो यहाँ पर मैं एक बना दूंगा। उसके बाद मुझे चेंज इन सपोर्ट डायरेक्शन कहाँ पर मिला है, इस चीज़ को आप नोटिस कर लो। मैं यहाँ पर एक लेवल अपना बना दूंगा। शेडो को बनाओ, लो को बनाओ, इतना कोई फर्क नहीं पड़ता है। बहुत से लोग कंफ्यूजन इस चीज़ के अंदर, सर बॉडी को कनेक्ट करना है या कहाँ पर करना है। इसके बाद चेंज इन डायरेक्शन माइनर्स वाला यहाँ पर मिला है। मैं बता चुका कम से कम 4 से 5 होना चाहिए। अब एक चीज़ को आप नोटिस करो, जब मैंने चेंज इन डायरेक्शन यहाँ पर बनाया, मुझे भी यहाँ पर एक लेवल मिल गया और यहाँ पर लेवल मिला, और यहाँ पर लेवल मिलने के बाद मुझे यहाँ पर क्या मिला, यहाँ पर Pin bar signal मुझे मिला। Pin bar signal मिलने के बाद मार्केट डाउन आया। सिंपल सा चीज़ है, जो अभी हम चार्ट देख रहे हैं तो वही है, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ उसका यूज़ कैसा है। मैं इसको और थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। यहाँ पर देखो सेम वही चीज़, सपोर्ट लेवल के ऊपर हमारा बुलिश Pin bar बना, ठीक है। उसके अलावा और मैं आपको बता दूँ तो अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये सपोर्ट लेवल के ऊपर नहीं बना है, मार्केट ने इसको ब्रेकआउट किया, कैंडलस्टिक उसके नीचे बना है, ये बुलिश Pin bar बना है, लेकिन सपोर्ट के ऊपर बुलिश बनेगा तो वहाँ से बाय करेंगे और रेजिस्टेंट के ऊपर बियरिश Pin bar बनेगा तो वहाँ से सेल करेंगे। तो इस चीज़ में देखो फेल सिग्नल मिला, मार्केट Pin bar बना है लेकिन उसके बाद रिजेक्शन मिला है। वजह सिंपल सी है, यहाँ पर बुलिश Pin bar बना है लेकिन सपोर्ट पर नहीं बना है, रेजिस्टेंट लेवल यानी ऊपर से जो मार्केट गिर रहा था उस पर बना है। इसका सपोर्ट है लेकिन नीचे वाला जो मार्केट जो शेडो है वो सपोर्ट को टेस्ट लेना चाहिए, उस तरह वो यहाँ पर नहीं बना है। यहाँ पर आप देख लो शेडो रेजिस्टेंट सपोर्ट लेवल पर है, बॉडी सपोर्ट लेवल के ऊपर, उसके बाद मार्केट हाई गया है। यहाँ पर भी हमको Pin bar मिला, लेकिन हम उसको इनिशिएट नहीं करें। अगर आप माइनर सपोर्ट लेवल्स भी ड्रॉ करोगे तो बिल्कुल आपको सिग्नल्स मिल जाएगा, लेकिन मैं आपको मेजर पर ही ध्यान रखना है ज़्यादा, क्योंकि मेजर्स के ऊपर आपको एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिलता है, स्ट्रॉन्ग सिग्नल से आपका बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो सिंपल सा चीज़ है, 1 2 3 4 5, 5 सपोर्ट और रेजिस्टेंट लेवल टोटल बनना चाहिए। जहाँ से पहला मेजर मूवमेंट है वो आपको वहाँ पर लाइन ड्रॉ करना है, ऑटोमेटिक वो अपने पिछले मेजर मूवमेंट को कनेक्ट कर देगा। उसके बाद सपोर्ट पर आना है, सपोर्ट करना है, फिर अगर फिर भी एक 4 होते हैं तो एक माइनर से लेकर आपको ड्रॉ करना है, तो आपको उसके अंदर पूरा आइडिया आ जाएगा। मैं एक और एक ड्रॉ करके देखता हूँ, आपको बताता हूँ ताकि आपको और आइडिया आ सके। दोबारा रिपीट सिर्फ आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, तो प्रैक्टिस करो यार, कुछ फ़ायदा हो जाए तो मुझे अच्छा लगेगा कि भाई चलो कोई सीख कर पैसा गेन कर रही है, इनकम स्टार्ट कर रही है, वरना फिर मैं सीखा हूँ आप सीखे नहीं तो कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर मेजर रिवर्सल साइन ये देख लो, यहाँ पर है, यहाँ पर लूँगा मैं रेजिस्टेंट लेवल, ड्रॉ कर दूंगा, शेडो रखो बॉडी रखो, कोई मसला नहीं है, पिछले लेवल का कनेक्ट होना चाहिए बस। लेवल कनेक्ट हो चुका है, यहाँ से भी रिजेक्शन हमको प्राइस ने दिखाया है। उसके बाद सेकंड लेवल में अगर ड्रॉ करना चाह रहा हूँ तो ये देखो यहाँ से मुझे एक चेंजेस मिला, तो ये एक हो गया दूसरा। तीसरा अगर ड्रॉ करना चाह रहा हूँ तो ये देख लो तीसरा, यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन करके हाई गया था, ये तीसरे के बाद मुझे मिल चुका है 1 2 3। मुझे भी और लेवल्स ढूंढना है, माइनर्स लेवल में ढूंढने की कोशिश करूँगा यहाँ पर, क्योंकि ये स्ट्रॉन्गर तो हो गया, ये माइनर लेवल में बना देता हूँ ताकि हमारे 5 कम से कम कंफर्मेशन हो सके। 1 2 3 4 हुए, पांचवा कंफर्मेशन में यहाँ पे लगा देता हूँ, क्योंकि ये माइनर्स है, मेजर नहीं है। ठीक है, माइनर्स भी है तो हमको उसमें भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल बनाएंगे तो हमको आइडिया आ सके। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे कहाँ पर बना है Pin bar. Pin bar को आपको देखना, 3 कैंडलस्टिक पैटर्न है, आने वाले वीडियोस में वो कंप्लीट करने वाला हूँ। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बना है Pin bar. आप बोलेंगे सर Pin bar तो फिर वैसे तो बहुत कम मिल रहा है। डेफिनेटली Pin bar आपको हर जगह नहीं मिलने वाला है, अगर हर जगह Pin bar मिलेगा तो हर कोई पैसा गेन करेगा। यहाँ पर अगर आप देख रहे हो तो ये Pin bar, उसके बाद मार्केट डाउन गया है, हर जगह Pin bar नहीं मिलने वाला है, जहाँ मिलेगा वहीं ट्रेड लेना है। 69 से 70 पेयर्स यहाँ पर अवेलेबल होते हैं, उसी पर ट्रेड करना है। कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो आपको Pin bar मिल जाएगा, कोई ना कोई पैटर्न के ऊपर, कोई ना कोई कैंडल, कोई ना कोई चार्ट पेयर्स के ऊपर, तो उसी के ऊपर आपको ट्रेड लेना है। Pin bar अगर आपको सपोर्ट लेवल पर नहीं मिल रहा है, ट्रेड नहीं लेना है, नहीं लेना है, नहीं लेना है। मैं जब स्ट्रैटेजीज के रिलेटेड वीडियोस लाऊंगा तो स्ट्रैटेजीज के रिलेटेड मैं एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन प्राइस एक्शन में Pin bar को रिस्पेक्ट करना है तो Pin bar के हिसाब से ही वर्क करना है। आप ये बोलोगे सर यहाँ पर देखो कितना स्ट्रॉन्ग Pin bar बना है, लेकिन मार्केट डाउन किया आया क्योंकि ना ही सपोर्ट लेवल था ना ही रेजिस्टेंट लेवल था, इसका बनकर कुछ फ़ायदा नहीं है। इसलिए मैंने आपको बोला हूँ ना, करंट प्राइस जो रहेगा उससे पिछले 10 से 12 महीना, 8 से 9 महीना, जो आप बोलना चाह रहे हो वो हिसाब से लीजिए, तो आपको एग्जैक्टली मार्केट का मूवमेंट पूरा समझ में आएगा, कहाँ क्या क्या हो रहा है, तो उसमें आपको क्लियर कट समझ में आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो प्रॉपर्ली समझ में आ चुका है। रिक्वेस्ट करूंगा समझ में नहीं आया दोबारा वीडियो देख लो। कल का होमवर्क याद रखो, Pin bar आपको हाईलाइट करके मुझे सेलेक्ट करना है, सिर्फ जो सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल पर बनेगा उसी को हाईलाइट करना है। 69 पेयर्स है, 69 पेयर्स को आपको पूरा ढूंढना है, उसमें से pin bar support resistance level proper draw करना है। वहाँ पर Pin bar जहाँ पर रहेगा मुझे हाईलाइट करके व्हाट्सअप करो, ईमेल करो, जो जहाँ जहाँ तक आपको मेरे पास कॉन्टैक्ट डिटेल है वहाँ पर मुझे कॉन्टैक्ट करो, मेल कर लो, इंशाअल्लाह उस पर भी मैं आपको रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा, ताकि मुझे भी समझ में आ सके कितना आप लोग सीख रहे, ताकि मैं जितना टाइम लगा रहा हूँ इस चीज़ के लिए सिखाने के लिए, तो मुझे उसका वैल्यू मिल रहा है नहीं मिल रहा है। सो गाइस उम्मीद है वीडियो आपको प्रॉपर्ली समझ में आ चुका है।
सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो प्रॉपर्ली समझ में आ चुका है। दोबारा रिपीट करवा दो अगर आपको समझ में नहीं आया, दोबारा जाकर वीडियो देख लो, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है, जितने बार देखेंगे उतने अच्छे तरीके से आपके जहन में बैठ जाएंगे और जब आप ट्रेडिंग करोगे तो उसमें आपको आसानी होगा। और इसके रिलेटेड अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है तो कमेंट कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए क्या क्वेश्चन है आपका, आपको कुछ समझ में नहीं आया, कोई पॉइंट ऐसा जो समझ में नहीं बैठा है। प्लस अगर आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल के रिलेटेड भी कोई दिक्कत है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है, क्या नहीं समझ में आ रहा है। क्योंकि देखिए जब सीरीज चलता है अगर उस टाइम आप क्वेश्चन पूछेंगे तो मुझे बताने में आसानी होगा और आपको सीखने में भी मज़ा आएगा। और प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगा आप सभी से कि वीडियो को आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, जो अपने फ्रेंड्स और फैमिली है उनके साथ शेयर करो, ताकि जो लोग फाइनेंशियल मार्केट में कनेक्ट होना चाहते हैं, स्पेशली price action course में जो डेडिकेटेड है वो forex के रिलेटेड रेगुलर इनकम स्टार्ट करो उसके रिलेटेड है, तो आना चाहते हो तो उनके लिए उनके साथ ये वीडियो शेयर करो ताकि उनको भी फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन मिल सके। सो गाइस वीडियो को यहीं एंड करना चाहूँगा। Thank you so much for watching this video. अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़ एंड जय हिंद।